Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार बागवान भाइयों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो बागवान भाइयों, आज हम अपने ऑर्चर्ड में प्लांटेशन करने जा रहे हैं। तो मैं आपकी आज के वीडियो में जो मेरा आपको बताने का मोटिव रहेगा कि मेरा क्या कॉन्सेप्ट रहता है प्लांटेशन करने का। तो बागवान भाई, जो हमने ये पिट बनाया था एक महीना पहले हमने इसको तैयार करके रख दिया था। ये पिट जो है दो बाई ढाई का है। अगर आप रिप्लांटेशन साइट अगर अपना अपना जो नई प्लांटेशन करना कर रहे हैं तो पाँच या छः महीने पहले पिट को बना कर रखिए ताकि सोलराइजेशन से ही हमारे आधा फंगस जो कीट है वो नष्ट हो जाते हैं। तो बागवान भाइयों, आज हम मैं आपको बताना चाहूँगा नई जो प्लांटेशन की जाती है वो किस प्रकार से की जाती है, मेरा क्या मेथड रहता है, मेरा क्या मेथड रहता है नई प्लांटेशन करने का। तो आइए मैं आपको वो बताता हूँ। जो सबसे ऊपर की मिट्टी हमने एक साइड रखी थी, जो सबसे लास्ट की मिट्टी है वो हमने एक साइड ढेर लगा के, जो सबसे ऊपर की मिट्टी है उसको आपने सबसे नीचे डालना है। तो इससे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा, एक के जी सिंगल सुपर फॉस्फेट आप ऐड ज़रूर ऐड करें। सिंगल सुपर फॉस्फेट का ऐड करने का हमारा महत्व रहता है कि जो हमारी रूट्स है इसको डेवलप करने में सुपर फॉस्फोरस जो है हमारी हेल्प करता है। तो बागवान भाइयों, अभी ऐड करेंगे इसमें एक के जी सुपर फॉस्फेट, ये रिच ऑर्गेनिक मैन्योर का था। अब एक के जी जो है इसमें हमने सिंगल सुपर फॉस्फेट ऐड कर दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जो सबसे ऊपर की मिट्टी थी हमने एक साइड ढेर करके रखी है, उसको अब इसमें ऐड करेंगे। तो बागवान भाइयों, अभी हमने इसमें ऐड किया मिट्टी, सबसे नीचे एक के जी सिंगल सुपर फॉस्फेट और एक लेयर मिट्टी की। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक लेयर सड़ा सड़े हुए गोबर की। इसको भी बिल्कुल क्लीन करना है आप। एक एक लेयर हमने गोबर ऐड कर दिया और इसके बाद एक लेयर हम ऐड करेंगे मिट्टी, जो सबसे नीचे की मिट्टी है। बागवान भाइयों, जिस पोर्शन में हमने जो प्लांट लगाना है, जो हमारे पास जो दूसरी मिट्टी बची हुई है उसमें हम जो है पुराना गोबर, एक साल पुराना सड़ा हुआ गोबर हमने मिट्टी में ऑलरेडी मिक्स करके रख दिया है, तो हम इसमें ऐड करेंगे।
हमने जो नर्सरी से प्लांट पटके लाया था, उसको हमने डिप कर दिया है। आप लेस एक बात मैं कहना चाहूँगा, जब आप नर्सरी से प्लांट लाते हैं तो ग्राफ्टिंग यूनियन का विशेष तौर पर ध्यान रखें। छः इंच से नौ इंच तक आपकी ग्राफ्टिंग यूनियन होनी चाहिए। इसकी जो ग्राफ्टिंग यूनियन छः से सात इंच तक है, काफ़ी अच्छे इंच से ऊपर ही चाहिए ग्राफ्टिंग यूनियन। और हमने इसको फंगी साइड में डिप करके रख दिया था ताकि जो किसी तरह की कोई फंगस है, आप पाँच दस मिनट के लिए इसको डिप करके रख सकते हैं। जो किसी तरह की कोई फंगस होगी वो फंगी साइड किल हो जाएगी, आप एंटीबायोटिक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो बागवान ने हमने इसको इसमें डिप कर दिया था और हमने इसमें स्लरी बनाई है। हमने लिया था दो के जी गोबर, ताज़ा गोबर, दो के जी लाल मिट्टी और एक के जी माइक्रोराइजा हमने ऐड कर दिया था। अब हम इसमें इसको डिप कर देंगे। इसका बेनिफिट क्या रहता है बागवान भाइयों, मैं आपको बताऊंगा। जो जब आप प्लांट लगाते हैं उसमें हवा नहीं जानी चाहिए। जब हवा जाएगी थोड़ा प्लांट को सूखने का थोड़ा जड़ें सूख जाएगी, थोड़ा प्लांट को सूखने के थोड़े चांसेस बढ़ जाते हैं। तो एक इसमें आप देखिए पूरी लेयर बन गई मिट्टी और गोबर की, इसमें माइक्रोराइजा भी ऐड है। तो आप इसमें अपनी आवश्यकता अनुसार गौमूत्र भी ऐड कर सकते हैं कि उसमें वो एक एंटीबायोटिक का काम करता है। तो बागवान में हम लगाएंगे प्लांट। पत्थर जो इसमें आएंगे वो आप रिमूव कर दीजिए। जड़ें जिस साइड जा रही है उनको उसी साइड ही फैला दें आप। पौधा थोड़ा सा ऊपर लगाएं तो बेटर रहेगा, क्योंकि ग्राफ्टिंग यूनियन हमारी जो है नीचे नहीं जानी चाहिए। जो रॉटिंग की समस्या आती है वो खासकर जो हमारे डीप रूटेड है, जो हमारे ट्रेडिशनल प्लांट है, उनकी जो है ग्राफ्टिंग यूनियन काफ़ी नीचे दब गई है, जो फाइटोफ्थोरा और कॉलर रॉट की समस्या आ रही है। अब इसको थोड़ा दबा देंगे ताकि जड़ें जो है स्टिक अपनी जगह ले लें एक बार। अब एक लेयर हमने प्लांट को लगाने के बाद मिट्टी की चढ़ा दी। अब हम इसमें ऐड करेंगे माइक्रोराइजा। माइक्रोराइजा काफ़ी हेल्प करता है हमारी रूट डेवलपमेंट के लिए। तो आप तने से जो है पाँच इंच दूर इसको ऐड कर दीजिए। फिर इसके बाद इसमें मिट्टी डाल देंगे। माइक्रोराइजा ऐड करने के बाद उसमें हम मिट्टी ऐड कर दी है।
उसको अच्छे से दबा दीजिए ताकि अंदर हवा ना जाए, ताकि जड़ें हमारी ना सूखे। ये देखिए बागवान भाइयों, जो हम ग्राफ्टिंग यूनिट एक दो इंच ग्राउंड लेवल से ऊपर ही रखिए ताकि ग्राउंड हमारी जो ग्राफ्टिंग है वो नीचे ना दबे। ये हमारा प्लांट लगा के रेडी हो, हो गया। तो ये ग्रैनी स्मिथ चैलेंजर का प्लांट है। तो जो हमारा प्लांटेशन प्लांटेशन करने का प्रोसेस रहता है बागवान में मैंने आपसे शेयर किया कैसा हमारा प्रोसेस है। सबसे पहले जो है दो बाई ढाई का पिट बनाइए, उसके बाद उसमें एक K G single super phosphate add करें, उसके बाद एक लेयर मिट्टी की उसमें ऐड करें, उसके बाद सड़े हुए गोबर की लेयर उसमें आप चढ़ा दें, फिर उसके बाद एक और मिट्टी की लेयर, उसके बाद जो मिट्टी आपके पास बचती है उसको सड़े हुए गोबर से मिक्स करके जहाँ प्लांट लगाना प्लांट लगा रहे हैं वहाँ उसमें ऐड कर दीजिए, उसी जगह पर आप प्लांट लगा दीजिए। फिर उसके बाद एक लेयर आप मिट्टी की चढ़ाइए, उसके बाद पचास ग्राम आप माइक्रोराइजा ऐड कर सकते हैं जो कि हमारी रूट डेवलपमेंट में काफ़ी हेल्प करता है। तो बागवान भाई पिछले साल भी हमने ऐसे इसी प्रोसेस से हमने प्लांटेशन की थी, तो एक हमारा एक भी प्लांट जो है नहीं सूखा, सारे प्लांट बिल्कुल हेल्थी है और ग्रोथ भी काफ़ी विगरस हमें देखने को मिल रही है। माइक्रोराइजा ऐड कर दिया, सड़ा हुआ गोबर ऐड कर दिया, फास्फोरस एक पूरी स्लरी के साथ हमने जो है पहले हमने इसको फंगिसाइड में या एंटीबायोटिक में डिप किया, उसके बाद जो स्लरी हमने बनाई थी गोबर और मिट्टी में माइक्रोराइजा ऐड कर दिया था। काफ़ी अच्छा जो प्रोसेस मुझे लगा, मेरे प्रोसेस डिम्पल पाँच जी से पूछा था, उन्होंने मेरे को इस प्रोसेस का इस प्लांटेशन करने का पूरा प्रोसेस बताया था। तो बागवान भाई लास्ट ईयर हमने यही फॉलो किया था। तो अब बात आती है बागवान भाइयों इसके टॉप की। जब पहली पहली साल लग जब आप टॉप मारते हैं वो हाई डेंसिटी में चलता है, कट नहीं, टॉप नहीं मारना। तो जब आप पहली साल या टॉप मारते हैं तो नीचे वाला मेन स्टेप जो है मोटा हो जाता है। जब पहली साल आप कट मारेंगे उसको बड़ा सोच समझ के मारे हमेशा। अगर तो आप सनी साइड है जहाँ डायरेक्ट सन पड़ता है आपके, धूप बहुत है, तो वहाँ पर आप 22-24 इंच तक ही कट मारे। अगर तो आप शेडी साइड है जहाँ धूप कम आता हो वहाँ पर आप ढाई और तीन फुट पर कट मार सकते हैं। जैसे ये वाला एरिया है सनी, तो मैं यहाँ पर बाईस चौबीस इंच तक ही कट मारूंगा। तो लगभग बाईस इंच मेरे ये गोडे के थोड़ा सा ऊपर आता है। अब हम इसको कट मारेंगे। मैक्सिमम लोग इस आँख के बिल्कुल नज़दीक कट मारते हैं, इसका बड़ा नुकसान आपको देखने को मिलेगा। आजकल हमने कट मार दिया तो ये अप्रैल अप्रैल में जब सैब चलेगा तब तक ये बिल्कुल ओपन है, तब तक जो है धूप और पानी से ये है सड़ जाएगा, अंदर जो अंदर एक डेडवुड पैदा हो जाता है। अब जब भी कट मारे ऊपरली वाली आँख से काटो, नीचे वाली आँख के बीच पीस रख लो।
इसका बड़ा फ़ायदा, क्योंकि नई कॉम्पल जो आएगी वो इसका सहारा लेगी और बिल्कुल सीधा जो साइड ब्रांचेज होगी जो पाँच छः इंच की हो उसमें टूथ के साथ है। जब एक नई कॉम्पल जो आती है उसको एक सहारे की ज़रूरत होती है। आपने देखा होगा कई बार मेल लीडर टेढ़ा मेढ़ा चले जाता है। जब आप कट मारेंगे एक उसमें पीस ज़रूर छोड़ दीजिए, अगले साल ही सूख जाएगा तो आप यहाँ से काट सकते हैं। बागवान भाई जब आप माँ के बिल्कुल क्लोज कट मारते हैं, दस पंद्रह साल उसको टॉप मारते मारेंगे तो बीच में अंदर एक डेडवुड पैदा हो जाता है, जो कि भोजन की सप्लाई में थोड़ा डिस्टर्बेंस पैदा करता है और चमड़ी से ही उसको सप्लाई पहुंचती है, जो अंदर से कैमियम लेयर और फ़ूड पाइप अंदर डेडवुड के कारण जो है डेडवुड पैदा होने के कारण जो है डिज़ोल्व हो जाती है। आपने देखा होगा मेल लीडर कई बार मेल लीडर सूखने लग जाता है, साइड ब्रांच में ग्रोथ आने लगती है, वो इसका कारण है। जब भी हर साल जब भी आप टॉप मारते हैं बड़े प्लांट में या छोटे प्लांट में, एक पीस ज़रूर छोड़ दीजिए, क्योंकि नए कॉम्पल आ, क्योंकि जो नए कॉम्पल आती है वो ऑलरेडी जब ये पीस छोड़ेंगे तो उस अंदर जो है डेडवुड पैदा नहीं होगा। अगर डेडवुड पैदा इसमें जो पीस हमने रख दिया है, नेक्स्ट ईयर हम इसको यहाँ से काट देंगे, नई कॉम्पल जो है बिल्कुल हेल्थी आएगी। जब भी आप छोटा पौधा ट्रेन करेंगे तो इस जो अपने टॉप मारेंगे अपने छोटे प्लांट या बड़े प्लांट में, एक उसमें पीस जो है ज़रूर छोड़े। तो बागवान भाइयों, तो आपको हमारी, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर। हमारा जो सेब के प्रति जो ऑर्चर्ड के प्रति जो मैनेजमेंट है, जो भी इंक्वायरीज है वो आप हमारे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं और अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो बागवान भाइयों धन्यवाद, आपसे अलविदा लेना चाहता।